नमस्कार दोस्तों, the dynamic education पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे Fundamental theorem of Arithmetic. ठीक है, ये real number का पार्ट थर्ड है, पार्ट 2 ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, सो आप उसे पहले देखें, उसके बाद इस सेशन को अटेंड करें। So let's start. Fundamental theorem of arithmetic, ये क्या है Fundamental theorem of Arithmetic? तो जैसा कि आपने पहले पढ़ा होगा कि कोई भी नंबर होता है, कोई भी नंबर है, एनी नेचुरल नंबर हम लेते हैं, एनी नेचुरल नंबर, उसको उनके प्राइम फैक्टर के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, प्राइम फैक्टर के मल्टीपल में हम उसे लिख सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं लूँ 6 है, 6 है तो 6 में प्राइम नंबर को क्या क्या छुपा है, 6 में प्राइम नंबर छुपा है 3 × 2। ओके, एक सेकंड, ब्राइटनेस बहुत ज़्यादा है। ओके, इसमें अब सही है, हाँ, 3 × 2 क्या है, प्राइम नंबर है। मैंने प्राइम नंबर का डेफिनेशन ऑलरेडी पढ़ा चुका है, ठीक है। सो फर्स्ट वीडियो जो है ना नंबर सिस्टम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको कंप्लीट नंबर सिस्टम यदि समझना है तो फर्स्ट वीडियो जरूर देखें real number का। सो देखो 3 और 2 क्या है, प्राइम नंबर है, और इसके क्या है, हमें इनके दोनों का प्रोडक्ट करने के बाद क्या मिला हमें, एक नंबर मिला, एक नेचुरल नंबर मिला। समझ में आया? तो fundamental theorem of arithmetic ये कहता है कि जितने भी कंपोजिट नंबर हैं, समझ में आया, जितने भी कंपोजिट नंबर हैं, मैं इसको पहले इस तरह से समझाता हूँ कि यदि मान लेते हैं आप कोई एक ग्रुप लो, ठीक है, ग्रुप लिए उसका क्या बोलता है, सॉरी बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग एलिमेंट आते हैं, सो चलो स्टार्ट करते हैं। क्या कर रहा था मैं, हम क्या करते हैं, प्राइम नंबर का ग्रुप लेते हैं, जैसे 2 3 11 7, ठीक है, 23, इस तरह से हम, और 31, इस तरह से 29 कम, ये हमने ग्रुप लिया। क्या मैं इनके मल्टीपल से बहुत सारे नंबर लिख सकते हैं? यदि इनको मल्टीपल करो तो एक नंबर नया मिलेगा, इनको इनको मल्टीपल करो, इनको मल्टीपल करो, तो ये कितने, ये बहुत ज़्यादा, ये यहाँ से इनके कॉम्बिनेशन से हम बहुत सारे नंबर लिख सकते हैं, समझ में। और वो सारे सारे क्या होंगे, नेचुरल नंबर होंगे, नेचुरल नंबर होंगे, समझ में आया। सो नेचुरल नंबर, सो क्या हम ये कह सकते हैं कि जितने भी नेचुरल नंबर है उसको प्राइम फैक्टराइज करके उसके प्राइम फैक्टर के फॉर्म में लिख सकते हैं? क्या ऐसा कहना सही होगा? सो देखते हैं। मैं एक एग्जांपल लेता हूं आपको, 320 ले लेता हूं, ठीक है, और मैं इसको फैक्टराइज करना स्टार्ट करता हूं, ठीक है। फैक्टराइज किया 2, कितने बार में जाएगा बताओ? 160, 2 80, 2 40, 2 बार में 20, 2 10 एंड 2 5। क्या आपको इसमें ये नहीं दिख रहा है कि ये सारे के सारे क्या है? प्राइम नंबर है। ये सारे के सारे क्या है? प्राइम नंबर है। समझ में आया? तो इसका मतलब हम ये कह सकते हैं, ये तो मैंने एग्जाम्पल लिया एक, और भी आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। जैसे मैं एक छोटा नंबर ले लेता हूँ, जैसे 75 ले लिया, 75 किससे जाएगा? 5 से जाएगा, 5 से जाएगा ना। अब 5 से जाएगा, इसका मतलब आप अब इसको कितने बार में लिखोगे? 15, फिर ये 5 बार में जाएगा, 3। अब देखो कि किसमें चेंज, ये फिर से प्राइम नंबर है। तो आप कोई भी नंबर ले लो, ठीक है, कोई भी नंबर ले लो, वो क्या, उसको हम किस फॉर्म में लिख सकते हैं? प्राइम फैक्टराइजेशन, प्राइम फैक्टराइज करके उसको प्राइम प्रोडक्ट के फॉर्म में हम लिख सकते हैं, ठीक है। और यही है हमारा fundamental theorem of the arithmetic. तो इसका स्टेटमेंट क्या हम बोलेंगे कि if every composite number is factorized, if every composite number is factorized, okay, then the factor, all factor are prime number, are prime number. Or if the prime number is multiply again, then all prime number is multiply, then you get this number. मतलब यदि किसी नंबर का आप फैक्टराइज करते हो तो वो किस में टूटता है? वो प्राइम फैक्टर में टूटता है, समझ। और इसी को बोलते हैं हम fundamental theorem of the arithmetic. Every composite number can expressed, मतलब सारे कंपोजिट नंबर। अब देखो कंपोजिट नंबर की बात है, कंपोजिट नंबर मैं पहले बता चुका हूँ। कंपोजिट नंबर को हिंदी में भाज्य संख्या बोलते हैं, प्राइम नंबर को अभाज्य संख्या बोलते हैं, ठीक है। सो फंडामेंटल थ्योरम ऑफ जो मूलभूत अर्थमेटिक का जो मूलभूत थ्योरम है वो यही है कि जितने भी every composite number can expressed as a product of the prime, as a product of the prime, and this factorization is a unique. और वो एक क्या होता है? एक यूनिक होता है, apart from the order of which of the product occur, prime factor occur. मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि यदि कोई भी एवरी कंपोजिट नंबर है उसको हम प्राइम फैक्टर के फॉर्म में लिख सकते हैं, एक यूनिक, एक, और जो प्राइम फैक्टर जो लिखा जाता है वो फैक्टराइजेशन एक यूनिक है, हर नंबर का एक यूनिक प्राइम फैक्टराइजेशन होगा, लेकिन रादर देन सिर्फ apart from is his order, order नहीं सेम हो सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि ऑर्डर सेम हो। जैसे कहने का मतलब मैं इसको एग्जांपल से समझाता हूँ। जैसे मैंने 30 लिया, 30 में देखो क्या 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 है, 2 है, 2 से लगाया 15 बार में गया, ये फिर कितने बार में लगा, 3 से लगा दिया, 5 आ गया। तो इसको हम क्या लिखेंगे, 2 × 3 × 5 लिख दिया। ये सब क्या है, प्राइम नंबर है, ये सब क्या है, प्राइम नंबर है। और ये प्राइम नंबर को हमने क्या लिख लिया, इसे फैक्टराइज कर लिया और इसके प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख दिया। तो क्या मैं 2 इंटू, अब देखो हर नंबर का एक प्राइम, हमने क्या बोला कि हर नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन जो है, फैक्टराइजेशन वो एक यूनिक है, ये स्टेटमेंट कहता है। तो कैसे यूनिक है, देखो हर नंबर का जब भी प्राइम फैक्टर करोगे तो आपको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट आपको एक फॉर्मेट मिलेगा प्राइम नंबर का, ठीक है। इसमें आपको 2 इंटू 3 इंटू 5 मिला। सो ये सबके लिए अलग है, ये सेम नहीं हो सकता। हर नंबर का एक प्राइम फैक्टराइजेशन एक यूनिक होगा, लेकिन ऑर्डर सेम हो, ठीक है, ऑर्डर एक यूनिक हो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ऑर्डर को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, जैसे ये एक ऑर्डर है, इसी ऑर्डर को हम चेंज कर सकते हैं। कैसे, 5 इंटू 3 इंटू 2 लिख दें तो कोई दिक्कत है क्या? अरे बोलो, कोई दिक्कत नहीं ना। अब मैं इसे यदि मैं ऐसे लिख लूँ 3 इंटू 5 इंटू 2 लिख दूँ तो कोई दिक्कत, मैं ऐसे लिख दूँ 2 इंटू 5 इंटू 3 लिख दूँ तो कोई दिक्कत। तो आंसर तो वही है, ऑर्डर तो वही है, सॉरी ऑर्डर चेंज करने, ऑर्डर तो यूनिक नहीं है, लेकिन रिजल्ट हमेशा क्या है, यूनिक है। तो इसीलिए जितने भी नंबर हैं, जितने भी कंपोजिट नंबर हैं, उनका जो प्राइम फैक्टराइजेशन है ना वो यूनिक है, वो यूनिक है। लेकिन जो उनका ऑर्डर है ना, जो प्राइम फैक्टराइजेशन का जो ऑर्डर है, प्रोडक्ट का ऑर्डर है, वो यूनिक नहीं है, क्योंकि आप किसी भी तरीके से लिख सकते हो, वो आपकी मर्जी है, आप ये गलत नहीं हो सकता, समझ में आया? ऐसा कोई रूल नहीं है कि आप 5 इंटू 3 इंटू 2 लिखो पहले, या ऊपर से नीचे लिखो, या आप कहीं से भी लिख सकते हैं। तो ये था fundamental theorem of the arithmetic. I think आपको यह क्लियर हो गया होगा। अब मैं इसको एक चीज़ आज यहाँ से आपको पूछता हूँ कि आप बताओ कि जितने भी कंपोजिट नंबर हैं, जितने, अब मैं कंपोजिट नंबर बोल रहा हूँ, कंपोजिट नंबर में ध्यान पता है ना कि कंपोजिट नंबर कौन कौन आते हैं, जिनके कम से कम 3 फैक्टर होता है, ठीक है। तो मैं कंपोजिट नंबर का बात कर रहा हूँ। प्राइम फैक्टर, प्राइम नंबर को तो प्राइम नंबर में तो प्राइम नंबर है ही, इसको क्या लिखना है, मैं कंपोजिट नंबर का बात कर रहा हूँ, समझ में आया? मैं कंपोजिट नंबर का बात कर रहा हूँ कि हर एक कंपोजिट नंबर को, एवरी कंपोजिट नंबर, ध्यान रखना है मैं कंपोजिट नंबर बोल रहा हूँ, कंपोजिट नंबर के एक यूनिक प्राइम फैक्टराइजेशन होता है और उसका जो ऑर्डर होता है वो यूनिक नहीं होता। अब सारे कंपोजिट नंबर, एवरी जो कंपोजिट नंबर हैं, जो भाज्य संख्या है, उनको प्राइम फैक्टराइजेशन में हम लिख क्यों दे, ऐसे क्यों लिख, सारे सारे मैं इसी तरह से समझाऊँ कि जितने भी कंपोजिट नंबर हैं उनको प्राइम फैक्टराइजेशन में क्यों लिखा जा सकता है, ऐसा क्यों हो जाता है कि उसको जब हम इसको ब्रेक करेंगे तो वो सारे के सारे प्राइम नंबर ही में ही आ जाएगा। इसका जवाब बताओ। देखो मैं ये आपसे पूछता हूँ क्वेश्चन कि आप ये बताओ कि कंपोजिट नंबर, एक जो कंपोजिट नंबर होगा, अब वो कंपोजिट नंबर में क्या होगा, या तो वो ऑड भी ऑड हो सकता है या इवन हो सकता है। अरे जब मैं एक से स्टार्ट करता हूँ तो 1 2 3 4 5 6 चलते जाऊँ तो ये क्या है, ये इसमें एक प्राइम नंबर भी होगा, एक कंपोजिट भी होगा, ठीक है, ऑड भी होगा, इवन भी होगा। तो मतलब हम इतना तो कंफर्म है कि एक एक के गैप पे तो ऑड मिलता है हमें, ठीक है, और एक के गैप पे इवन मिलता है। समझ में आया? तो जो एक कंपोजिट नंबर होगा ना, जो एक कंपोजिट नंबर है वो इवन भी हो सकता है, और वो भी इवन भी तो हो सकता है ना, क्योंकि ऑड और इवन मिलके ही तो सारे नंबर नेचुरल नंबर मिल जाते हैं ना हमें, समझ में। तो अब ऑड नंबर है और इवन नंबर है और उसे हमें ब्रेक करना है, और जब ब्रेक करेंगे उसमें तो इसका मतलब उसमें ये होगा कि जैसे मैं 30 लिया, 30 क्या है, एक इवन नंबर है, तो कहीं ना कहीं इसमें 2 तो छुपा ही है। अरे 2 क्या है इसमें, कहीं ना कहीं 2 इसमें छुपा रहेगा, क्योंकि ये एक इवन नंबर है तो 2 का तो मल्टीपल होगा ही, 2 इंटू एन, समझ में। तो 2 तो इसके प्राइम नंबर, 2 एक प्राइम नंबर भी है, तो 2 तो आना ही है प्राइम फैक्टर में। अब यदि मैं इसे ब्रेक करके लिख लेता हूँ, 15 इंटू 2 लिख लेता हूँ, तो अब देखो 15 है, 15 क्या है, एक ऑड नंबर है, 15 क्या है, एक ऑड नंबर है। अब 15 एक ऑड नंबर है तो इसका मतलब कि इसमें हमारा ऑड प्राइम फैक्टर भी आएगा, ऑड प्राइम नंबर भी आएगा, जैसे 3 और 5। और 5 15 को और मैं एक बार तोड़ दूं तो 5 इंटू 3 मिल जाएगा। तो आप इस तरह से कह सकते हैं कि जितने भी हमारे नंबर बने हैं ना, जितने भी हमारे कंपोजिट नंबर बने हैं, वो प्राइम फैक्टर को ही मल्टीपल करके बने हैं, वो प्राइम फैक्टर को मल्टीपल करके ही बने हैं। समझ में आया? सो हम यहाँ से ये कह सकते हैं कि the prime factorization of natural number, जो प्राइम फैक्टराइजेशन जिसको हिंदी में हम ऐसे बोल सकते हैं कि अभाज्य गुणनखंड, अभाज्य गुणनखंड जो प्राकृतिक संख्या का है वो एक यूनिक है, ठीक है, वो एक यूनिक है, एक्सेप्ट किसको छोड़ के, उनके फैक्टर के ऑर्डर को छोड़ के, ऑर्डर को छोड़ के क्या है वो यूनिक है। सो देखो यहाँ पे, और इसको शॉर्ट फॉर्म में भी ऐसे लिख सकते हैं हम, जैसे ये इतना फैक्टर है ना, तो इसको 2 इंटू 2 इंटू ऐसे आपने देखा भी होगा कि पावर में भी इसको कन्वर्ट कर देते हैं, तो कितने बार में है, 1 2 3 4 5 6 है, तो 2 इंटू 6 इंटू 5 भी हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप ये कह सकते हैं कि प्राइम के जो जितने भी कंपोजिट नंबर है वो प्राइम फैक्टर के पावर के रूप में भी लिखे जा सकते हैं, प्राइम फैक्टर के पावर के रूप में भी लिखे जा सकते हैं। ओके, चलिए अब हम इस पर देखते हैं क्वेश्चन कि क्वेश्चन कैसे इसमें सॉल्व होगा। तो आपको एक क्वेश्चन मैं लेता हूँ कि कोई नंबर, मतलब मैंने यहाँ कंसिडर किया नंबर, ठीक है, मैंने यहाँ कंसिडर किया एक नंबर क्वेश्चन, और नंबर ये है, नंबर इस प्रकार है कि 4 की पावर n है नंबर, क्या है, 4 की पावर n है नंबर, समझ में, जहाँ की n क्या है, कोई नेचुरल नंबर है, n is a natural number.
Natural number. अब जब भी नेचुरल नंबर बोलता हूँ तो उसमें जीरो काउंट नहीं होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जब तुम इसमें जीरो काउंट कर दोगे तो ये तो 1 हो जाएगा, समझ में आया? सॉरी, नेचुरल नंबर एन क्या होगा? नेचुरल नंबर होगा। अब आपको क्या ये क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है आपसे कि बताइए कि एन का कोई ऐसा पॉसिबल वैल्यू है जिसपे कि यहाँ पे इसमें एन का वैल्यू पुट करूँ, जिसपे कि जब इस पे एन का वैल्यू पुट करूँ तो ये रिजल्ट ऐसा दे कि जिसके यूनिट डिजिट में जीरो हो। मतलब यदि मैं इस पे मान लिया जाए, जैसे मैंने यहाँ एन का वैल्यू 3 ले लिया, ठीक है, तो 4 का 3, 4 का पावर 3 क्या होता है, 4 का 4 6 हो जाएगा, फिर 64 होगा, समझ में आया, 64 होगा। तो 64 यही पूछ रहा है कि ये तो हमने एक एग्जाम्पल 3 लिया, क्या ऐसा कोई और नंबर है 4 5 6 7 8 9 10 ऐसा जो कि यहाँ पे n का वैल्यू पुट करें ताकि 4 के पावर इस पे n का वैल्यू पुट करें तो वो लास्ट में ये जैसे 4 दिया ना, ये 4 यूनिट डिजिट पे 4 ना हो के 0 हो, क्या ऐसा कोई पॉसिबल है? इसको सोचो कैसे कर सकते हैं इसको। तो देखो इसमें आपको ये दिमाग लगाना पड़ेगा कि 4 इंटू एन है, 4 इंटू एन जो नंबर है, कि यदि मैं मान लेता हूँ कि इसके लास्ट में कोई जीरो, अभी मैंने नंबर नहीं माना है, बस मैं मान लेता हूँ कि कोई नंबर होगा जिसके लास्ट में जीरो आ गया होगा, ठीक है। मैं मान लेता हूँ वो नंबर रहा होगा 200, ऐसा कुछ बस मान रहा हूँ, ठीक है, 200 रहा होगा। अब क्या आप एक चीज़ तो यहाँ से ऑब्जर्व किए होंगे कि इतने दिनों में, क्योंकि आप 10th class में हैं तो मैं जानता हूँ कि आप डिविजिबिलिटी रूल जो है वो आपको पता होगा, ठीक है। तो डिविजुअल का जो रूल है 5 का, वो तो आपको पता होगा कि जिस भी किसी नंबर के आगे यूनिट डिजिट पे 0 होता है वो 5 से डिविजुअल होता है, वो 5 से डिविजुअल होता है, ठीक है। 5 ये 200 क्या होगा, डिविजुअल होगा, सॉरी 5 से ये डिविजुअल होगा। अब 5 से ये और ये क्यों होता है, जिसके लास्ट में यूनिट डिजिट में 0 होता है वो 5 से डिवाइड क्यों हो जाता है कंप्लीट? क्योंकि मैं और कोई एग्जांपल लेता हूँ, जैसे 50 ले लिया मैंने, तो 50 में 5, इसको मैं यदि ब्रेक करके लिखूँ तो 5 इंटू 5 इंटू 10 नहीं लिख सकता क्या? या मैं ऐसा ले लूँ 150 ले लेता हूँ, ठीक है, 150, तो क्या मैं 15 इंटू 10 नहीं लिख सकता इसको? 15 इंटू 10, 15 इंटू 10। तो आपको जब भी आपको कोई भी नंबर दे दे, जैसे मैं 230 ले लिया, 230 ले लिया, तो 230 को 23 इंटू 10 नहीं लिख सकता मैं? आपको हर चीज़ में आप देख रहे होंगे कि जब भी आपको लास्ट में यूनिट डिजिट पे 0 मिलता है तो उसे हम एक अलग तरीके से, क्योंकि यूनिट डिजिट पे 0 है तो इसको हम 10 काउंट कर सकते हैं ना, 10 लिख सकते हैं, तो इसको मल्टीपल में हमेशा हम 10 लिख सकते हैं, कितना भी नंबर दे दे। यदि यूनिट डिजिट पे 10 0 है तो उसे हम इंटू में 10 लिख सकते हैं इसे ब्रेक करके। और जब आपको 10 मिल जाएगा ना आपको हमेशा, तो इसका मतलब ध्यान रखना कि इसमें क्या है, एक प्राइम नंबर छुपा हुआ है, क्या 5, क्योंकि 5 इंटू 2 इसको लिख सकते हैं। और जब प्राइम नंबर छुपा हुआ है तो ये तो प्राइम, ये 5 से तो डिविजल होना ही होना है, 5 से ये डिवाइड होना ही होना है।
समझ में आया? तो इसका मतलब ये ध्यान रखना कि जिसके भी यूनिट डिजिट पे 0 होता है वो क्या होता है, 5 से डिविजुअल होता है, ठीक है, 5 से डिविजुअल होता है। अब आपको ये हमें बताना है कि क्या यहाँ पे कि कोई नंबर ऐसा n का है जो आपको यूनिट डिजिट पे 0 दे दे, कि 4 पे आप वो नंबर डालो और वो आपको यूनिट डिजिट पे 0 दे दे। तो देखते हैं। अब मैंने यहाँ पे एक चीज़ तो समझाया कि जब भी आप 0 लास्ट में लाना है तो इसका मतलब वो 5 से डिविजिबल होगा, और जब 5 से वो डिविजिबल है इसका मतलब कि उसका जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, जैसे मैं 50 का प्राइम फैक्टराइजेशन करूँ, ये 5 से डिविजिबल है, तो इसमें कहीं ना कहीं प्राइम नंबर में एक 5 तो आएगा ही आएगा, ये मानते हो नहीं मानते हो? तो 5 से मैं यहाँ पहले 2 से लगाता हूँ, चलो ठीक है, तो 25 आएगा, और 25 को फिर 5 से करोगे तो ये 5 आ गया ना। तो आप कोई भी नंबर ले लो जिसके लास्ट में 0 है ना, उसके प्राइम फैक्टराइजेशन जब करोगे तो उसमें एक तो प्राइम फैक्टर क्या आएगा, 5 तो आएगा ही आएगा। तो क्या आप 4 इंटू एन पावर को 4 की पावर, सॉरी 4 की पावर एन जो पावर है, इसको जब आप फैक्टराइज करोगे तो क्या आपको उसमें 5 आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि देखो 2 में 4 में क्या छुपा हुआ है, 2 छुपा हुआ है, 4 में क्या छुपा है, 2। तो इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते क्या, 2 की पावर 2 इंटू एन, अरे 2 की पावर 2 इंटू एन लिख सकते हैं ना मैं इसको, मैंने बताया पहले कि ये क्या हो जाता है, जब इसको पावर ब्रेक करेंगे तो ये क्या होता है, 2 के पावर फिर से 2 की पावर 2 आएगा, ये 4 की पावर एन बन जाएगा। और समझ में आया? ठीक है। अब बताओ 4 की पावर, सॉरी 2 की पावर कोई, 2 के पावर कोई 2n है, कोई 2n है, मतलब ये एक इवन नंबर हो गया, ये एक इवन नंबर हो गया। अब 2 इवन हो या आउट हो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यदि आपका बेस आपका क्या हो गया, 2 हो गया, मतलब 2 एक prime number, even prime number हो गया, तो अब क्या इसका जब भी कोई भी नंबर मिलेगा इस पे, इससे रिलेटेड कोई भी नंबर हमें मिलेगा, तो क्या उसमें प्राइम फैक्टर 5 आएगा? कभी आएगा? नहीं आएगा। क्यों? आप एग्जाम्पल देख लो, 2 की पावर मैंने यदि 5 दिया, 2 की पावर कितना होता है, 5 32 होता है, समझ में? 2 की पावर यदि 36 दिया तो ये 64 होता है, और जब भी 32 64 का तुम प्राइम फैक्टराइजेशन करो तो उसमें 5 नहीं आ सकता, ठीक है। मैं 32 का देखो करके दिखाता हूँ, 32 का तो कितना हो जाएगा, 2 16 2 8 2 4 2 2, तो मतलब ये जब कंप्लीट ये देख रहा है ना 2 के पावर 5 है, तो ये इसका मतलब 32 में 5 तो आने से रहा, 5 तो आएगा ही नहीं, 5 तो प्राइम फैक्टर इसमें आना ही नहीं है। और जब 5 प्राइम फैक्टर नहीं आएगा तो फिर लास्ट में 0 कैसे आएगा ये बता दो, क्योंकि लास्ट में 0 आने के लिए इसमें प्राइम फैक्टर 5 आएगा तभी तो कोई ना कोई एक 2 नंबर मिल जाएगा जिससे कि मल्टीपल करके ये 0 बना देगा। लास्ट में 0 लाने के लिए तो हमें एक 5 तो प्राइम नंबर चाहिए ना।
5 प्राइम नंबर तो चाहिए, तभी तो वो 2 से मल्टीपल होके क्या कर देगा, 2 से मल्टीपल होके एक लास्ट में 0 दे देगा, समझ में? तो इसका मतलब हम यहाँ से हम अपने जो Fundamental theorem of Arithmetic है इससे हम कह सकते हैं कि भैया 4 की पावर n के लिए, 4 की पावर n के लिए n का कोई ऐसा पॉसिबल वैल्यू नहीं है जिसपे कि आपको लास्ट में 0 0 दे। समझ में आया? तो इसलिए देखो मैं क्वेश्चन को एक ही क्वेश्चन लेता हूँ, लेकिन उसको मैं तरीके से समझाता हूँ कि आप एक बार तरीका सीख गए ना क्वेश्चन करने का। मैं यहाँ पे आपको मैं 100 क्वेश्चन करा दूँ और बस मैं अपने आप में जैसे आऊँ और वहाँ देखो ऐसे होता है, ये होता है और ऐसे हो गया, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसे होता है। मैं इसलिए टाइम लेकर समझा रहा हूँ ना कि आप एक ही क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट समझो कि कैसे क्या। अब नेक्स्ट बार में जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा या 4 की पावर नहीं होगा तो कुछ की पावर होगा, 5 की पावर होगा, तो आप उसको तुरंत थिंक आउट करो, ठीक है, अपने दिमाग से विचार निकालो और उसे सोचो। तो इसलिए मैं यहाँ पे क्वेश्चन घुमा रहा हूँ। तो आप समझ गए कि मैंने इसमें क्या क्या समझा। मैं एक बार रिवाइज कर देता हूँ कि भैया 4 की पावर n के लिए 4 की पावर n जो नंबर होगा उसमें n कोई ऐसा नंबर होना चाहिए जिसके लास्ट में 0 आए, और लास्ट में 0 आने के लिए तभी पॉसिबल है जब वो 5 से डिविजुअल हो। अब 5 से डिविजुअल, तभी 5 से डिविजुअल जो नंबर हो जाएगा, इसका मतलब उसका जब भी प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो उसमें एक प्राइम 5 तो प्राइम नंबर आएगा ही आएगा। और जबकि 4 की पावर n का जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो उसमें तो आना ही नहीं, 5 का तो कोई चर्चा ही नहीं। जब मैं इसको थोड़ा ब्रेक करके लिखूंगा तो ये तो 2 की पावर 2n है। अब 2 की पावर जब 2n ही है तो इसका मतलब ये जब भी फैक्टराइज होगा तो 2 ही इसमें प्राइम नंबर आएगा, ठीक है। अब जब 2 प्राइम नंबर आएगा तो उसमें कहीं भी 0 आएगा क्या? तुम बताओ, 2 के कोई भी प्राइम नंबर लिख दो, 2 को कितना बार भी मल्टीपल कर दो, इसमें 0 का संभव आने का है? 2 को तुम कितने बार भी लिख लो, 2 की पावर 10 कर दो, कोई मतलब है? 2 की पावर 20 कर दो, 2 को 20 बार मल्टीपल करो, आएगा क्या कभी 0? नहीं आएगा। उसमें 5 एक बीच में आना आ जाता हमारा प्राइम नंबर, फिर वो 0 बना देता। तो इसका मतलब यूनिट डिजिट पे 0 नहीं आ सकता। n का कोई ऐसा पॉसिबल वैल्यू नहीं है 1 से लेकर इन्फिनिटी तक जिसमें कि उस पर लास्ट डिजिट पे 0 आ जाए। समझ में आया? अरे समझ में आ गया होगा I think. अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलता हूँ, और ये क्वेश्चन आपको NCERT के बुक में एग्जाम्पल में आपको मिल जाएगा, आप इसे सॉल्व करना, मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन LCM और HCF निकालने के लिए, ठीक है, LCM and HCF निकालने के लिए बाय the prime factorisation. आप लोग जानते ही होंगे, बट फिर भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ क्योंकि आपके सिलेबस में है, इस पे क्वेश्चन भी आएगा तो बता देते हैं। Prime factorisation, Prime factorisation के थ्रू एलसीएम और एचसीएफ निकालना, ठीक है। एचसीएफ हमने पहले अभी पिछले क्लास में देखा था कि एल्गोरिदम के थ्रू निकाल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको किसके थ्रू निकालना है, एलसीएम और प्राइम फैक्टराइजेशन के। सो देखो अब हम यहाँ पे एक कोई एग्जांपल लेते हैं। जैसे मैं लेता हूँ एग्जांपल, मैं ले लूँ 6 और 6 और क्या लूँ बताओ, 625 ले लेते हैं, 625 ले लेते हैं। तो 625 का एलसीएम यदि मैं निकालूँ, यदि मैं आपसे पूछूं कि इसका चलो बताओ एलसीएम और एचसीएफ बताओ, ठीक, तो कैसे निकालोगे? तो ऐसे निकालेंगे कि 6 को पहले प्राइम फैक्टराइज कर लो। प्राइम फैक्टराइज का मतलब इसको प्राइम नंबर में तोड़ लो, 3 into 2, 3 into 2, बस यही होगा। और 5 25 को कैसे तोड़ेंगे, 5 into 5, 5 into 5, that means 5 का स्क्वायर लिख सकते हैं। इसको क्या लिखेंगे, 3 के पावर 1 इंटू 2 के पावर 1। अब हमें एचसीएफ निकालना है ना, तो एचसीएफ क्या होता है ध्यान रखना। एचसीएफ जब भी निकालते हैं हम तो यहाँ पे लिखते हैं product of smallest power of each common prime factor in number, समझ में? तो एचसीएफ जब भी निकालते हैं ना तो प्रोडक्ट ऑफ स्मॉलेस्ट पावर, मतलब इनका जो स्मॉलेस्ट पावर है उनका product of each common prime factor, each common, और कॉमन भी होना चाहिए दोनों में, इन नंबर में, ठीक है। इसी तरह से एलसीएम का बोलूँ, एलसीएम का, तो एलसीएम का क्या हो जाएगा, इसके स्मॉलेस्ट की जगह पे ग्रेटेस्ट आ जाएगा, greatest power of each prime factor involve in number. So आप देखो मैं पहले एचसीएफ लिखता हूँ कि एचसीएफ क्या होगा इनका। तो एचसीएफ आपको क्या बोला है, product of smallest power, the product of smallest power of each common prime factor. तो इसमें कॉमन क्या है, बोलो सर इसमें तो कॉमन है ही नहीं, इसमें तो कॉमन है ही नहीं, ठीक है। तो अब क्या करें, तो आप क्या करोगे, कुछ बच्चे यहाँ पे घबरा जाएंगे, अरे घबराने का क्या है बात, ठीक है। अरे 1 भी तो है ना मल्टीपल, कहीं देखो कहीं भी तुमको कुछ ना दिखे ना तो आप 1 तो हमेशा काउंट करके ही चलो हर जगह। 1 है तो सही, 1 के पावर 1 यहाँ भी है, 1 के पावर 1 यहाँ भी है, ठीक है। तो मिनिमम जो स्मॉलेस्ट पावर वाला है ना वो नंबर, वो 1 है दोनों में, तो मतलब एचसीएफ इनका 1 हो जाएगा। समझ में आया? एलसीएम की बात करूं तो एलसीएम का बात बोल रहा है कि एलसीएम बोल रहा है the product of the greatest power of each number, each prime factor involve in the number, the product of each greatest power. तो देखो इसमें 3 है ना, इसमें 3 है। अब इसमें कॉमन नहीं देखते हैं हम, सिर्फ देखते हैं नंबर के पावर किस में हाईएस्ट है। अब इसमें 3 है, इसमें 3 नहीं है, तो हम इसमें 3 का मैक्सिमम पावर कितना है, 1। तो हम एलसीएम लिखेंगे लिखेंगे 3 तो लिख ही देंगे, 3 की पावर 1 इंटू इंटू, देखो 2 है 2 है तो 2 के पावर 2 इसमें नहीं है तो 2 का मैक्सिमम पावर तो 1 ही हो गया, तो 2 का पावर 1 भी लिख देंगे, ये तो आ जाएगा एग्जैक्ट। अब इसमें 5 इसमें है इसमें नहीं है, समझ में, इसमें है इसमें नहीं है, तो 5 के पावर हम क्या लिख देंगे, इसको 2 आ जाएगा। तो इसको बोलेंगे, मतलब इसका मतलब यह हो कि दोनों में यदि कॉमन हो जाता ना, यदि कॉमन होता तो उसमें से ग्रेटेस्ट पावर, लेकिन इसमें तो कॉमन हुआ ना, तो सीधा सीधा हमने लिख दिया। तो इसको हम 5 2 जा 10 और 30, 30 LCM। एक क्वेश्चन और लेते हैं, मैं लेता हूँ क्वेश्चन, जैसे एग्जांपल मैं 100 लेता हूँ, 100 और 100 और क्या लूँ और 60 ले लेते हैं। चलो 100 और 60 लेते हैं। तो 100 का प्राइम फैक्टर करो, तो हम इसको शॉर्ट फॉर्म में कर लेते हैं थोड़ा, क्योंकि देखो पहले इसको हम ऐसे तोड़ लेते हैं, क्योंकि इसको बार बार डिवाइड करके नहीं देखना है, दिमाग भी तो चलाना है थोड़ा सा। पहले इसको ऐसे लिख लो, 25 इंटू 4, इतना तो टेबल आता ही होगा, 25 4 जा 100। और अब इसमें देखो 5 प्राइम फैक्टर में तो हमें ब्रेक करना है ना, तो इसमें 5 छुपा हुआ है, इसमें 2 छुपा हुआ है, छुपा है नहीं छुपा है, बस निकाल लो इसको। तो इसको हम जानते हैं कि 5 का स्क्वायर कर देते हैं और इसको कर देते हैं 2 का स्क्वायर। अरे नहीं प्रॉब्लम नो। 60 का लिखते हैं, तो 60 का लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, इसको भी थोड़ा पहले ऐसे तोड़ लो, 15 15 इंटू 4, 15 चौके 60, ठीक है। और इसको फिर अब ऐसे ब्रेक कर लो, इसमें क्या छुपा हुआ है, इसमें 2 प्राइम नंबर छुपा हुआ है, 3 और 5, और इसमें 2 प्राइम नंबर, तो 2 का स्क्वायर हो गया। अब इसका एलसीएम निकालना है, एलसीएम के लिए क्या करेंगे हम बताओ, एलसीएम निकालना है हमें। तो एलसीएम में हमें देखना है, देखो इसमें 5 है, इसमें भी 5 है, दोनों में कॉमन आ गया, लेकिन दोनों में कॉमन पे मैक्सिमम पावर किस पे है, तो 5 वाले पे है, मतलब इस वाले पे है, तो 2 वाला लेंगे, मैक्सिमम पावर वाला लेंगे, ठीक है। तो इसका एलसीएम हो जाएगा 5 का स्क्वायर लिख देंगे। अब इसमें 2 है, इसमें भी 2 है, इसमें भी पावर 2 है, इसमें भी पावर 2 है, तो कोई बात नहीं, लिख दिया मैक्सिमम पावर वाला। इसमें 3 है, इसमें 3 नहीं है, फिर तो 3 को ऐसे ही लिख दो, समझे। तो इस तरह से आप इसको एलसीएम निकालोगे। एचसीएफ की बात करूँ मैं, यदि मैं एचसीएफ की बात करूं, एचसीएफ, तो एचसीएफ क्या हो जाएगा, एचसीएफ का क्या हमने क्या देखा था कि वो लोएस्ट पावर और कॉमन भी हो, दोनों में कॉमन भी होना चाहिए, समझ में आया। तो कॉमन इसमें बताओ, इसमें कॉमन कौन है, 5 है क्या, 5 है, हाँ है, लेकिन लोएस्ट कौन सा है, तो ये है, लोएस्ट पावर कितना है 5 का, 1 है, तो 5 लेंगे, समझ में। इसमें 2 कॉमन है, इसमें 2 कॉमन है, इसमें 2 कॉमन, इसमें 2 कॉमन, लेकिन दोनों का पावर सेम है तो कोई दिक्कत नहीं, हमें पूरा ही लेना पड़ेगा, ठीक है। 3 कॉमन है, नहीं है तो 3 लेंगे ही नहीं हम, ठीक है। तो इसका एचसीएफ कितना आ जाएगा, 5 4 जा 20, ठीक है। और आप क्रॉस वेरिफिकेशन भी कर सकते हो। मैंने पिछले क्लास में क्या बताया था कि एचसीएफ वो नंबर होता है जिससे वो वो नंबर होता है जिससे ये दोनों नंबर डिवाइड हो जाते हैं, तो दोनों से देखो डिवाइड हो जाता है, 20 25 100 और 20 दिया है 60, ठीक है। और जब इसका निकालेंगे तो HCF क्या होता है, वो नंबर होता है जिससे कि इनसे सारा डिवाइड हो जाए, तो इसका निकाल दे दो कितना हो जाएगा, 25 100 और 3 300 हो जाएगा ये, ठीक है। अब 100 से भी डिवाइड होगा 300 और 60 से भी डिवाइड हो जाता है 5 बार में, समझ में आया? तो ये HCF LCM prime factorisation से फाइंड आउट कर लिया जाता है, समझ। एक और यहाँ से इंपॉर्टेंट रिजल्ट जो हमें बताना है, इंपॉर्टेंट रिजल्ट ये कहता है कि जब भी आपको जो LCM और HCF आता है ना, LCM और HCF, LCM into HCF, HCF equal to क्या होता है, जो आप नंबर, जिस नंबर का आप LCM HCF निकालते हो उनका मल्टीपल, समझ में आया? जैसे मैं यहाँ पे बताऊं कि ये हमने 100 और 60 का HCF निकाला तो हमारे लिए A हो गया और ये B हो गया, समझ में आया। इसका LCM कितना आया, 300 आया। इसका LCM HCF क्या आया, इसका HCF आया 20। अब 300 और 20 को मल्टीपल करो, 300 और 20 को मल्टीपल करो, कितना मिलेगा आपको, 300 इंटू 20 को मल्टीपल करेंगे तो ये मिलेगा कितना, 6000, ठीक है। और इन दोनों का मल्टीपल करो, a into b भी करोगे तो क्या आएगा आपको, 100 इंटू 6000। तो आप ये रिजल्ट आप इंपॉर्टेंट ध्यान रखेंगे, ठीक है, और इस पर विचार करेंगे कि ऐसा क्यों होता है, हम आगे एक्सप्लेन करेंगे इसको, इस पर आप भी खुद विचार करें कि ऐसा क्यों हुआ भाई। सो आपको यदि किसी नंबर का LCM दे रखा है, यदि आपको किसी नंबर का LCM दे रखा है और एक नंबर दे रखा है या दोनों नंबर दे रखा है तो आप HCF पता कर सकते हो। यदि HCF दे रखा है और दोनों नंबर पता है तो LCM पता कर सकते हो, समझ में आया। सो ये हमारा इंपॉर्टेंट रिजल्ट था। इसी तरह से आपको अब कुछ क्वेश्चंस करा देता हूँ मैं। देखो मैं एग्जांपल से एक समझा देता हूँ, फिर नेक्स्ट क्लास में हम क्वेश्चन इसका करेंगे। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन ये है कि आपको find the HCF of 96, 96 and 404 by the prime factorization method, hence their find their LCM। आपको HCF भी बोला है और LCM भी बोला है। सो देखो आपको क्या लगता है, आपको किसमें फाइंड आउट करने में अच्छा लगता है, HCF find out करने में मज़ा आता है या LCM, मतलब कौन सा हार्ड लगता है आपको? हमें तो HCF ज़्यादा ईजी लगता है। क्यों? क्योंकि हमें इसमें मिनिमम पावर लेना है और कॉमन भी लेना है, समझ में? तो इसका कैलकुलेशन कम होता है। तो हमको पूछा है HCF और LCM दोनों पूछा है, तो हम दोनों को प्राइम फैक्टराइजेशन से क्यों निकालें, हम HCF निकाल लेते हैं, फिर ये जो फॉर्मूला है इसमें पुट करके और LCM find out कर लेंगे, तो हमारा थोड़ा मेहनत बच जाएगा, हम थोड़ा स्मार्ट वर्क करते हैं। तो 96 को प्राइम फैक्टराइजेशन में तोड़ोगे तो क्या होगा, देखो 96 को पहले तो ऐसे लिख लो कि इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं कि 2 के किसका, देखो आपको 32 में 3 से मल्टीपल करो तो 32 इंटू 3, तो 3 6 और 3 3, हाँ 96 को 32 इंटू 3 लिख सकते हैं। और 32 को हम क्या जानते हैं कि 32 को तो हम 2 की पावर 5 लिखते हैं इंटू 3, तो प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया। 2 एक प्राइम नंबर है और ये 3 प्राइम नंबर है, हो गया। अब हमारा बच गया 404। अब देखो भैया 404 जाना है, एक मैं नंबर बताता हूँ 101, ये बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, इसको ध्यान रखना। ये 100 से ऊपर ये फर्स्ट प्राइम नंबर आता है, ठीक है, और इसका मल्टीपल में बहुत ज़्यादा हमारा यूज होता है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं ऐसे 401 into 4, any doubt? 401 into 4। और 4 को हम क्या लिख सकते हैं ऐसे 4 प्राइम फैक्टर में 2 की पावर 2 लिख लिया। अब हमें HCF find out कर लो। HCF क्या हो जाएगा बताओ, दोनों में कॉमन, भाई 101 तो कॉमन है ही नहीं भाई, इनका तो सुफड़ा साफ कर दो, हटा दो। भैया साहब 2 के पास आते हैं, ये भाई साहब इन पे पावर 2 रख रखे हैं, ये भाई साहब 5 रख रखे हैं पावर। तो ये हमने बोला भाव तुमको तो हम वैल्यू नहीं देंगे, हम ये छोटे वाले भाई को वैल्यू देंगे। तो हमने छोटे वाले भाई को दिया और यहाँ पे बुला लिया, आ जा रहा भैया, आ गया। अब हमने भैया 3 वाले भैया को बोला तुम तो कॉमन है ही नहीं, तुम्हारा तो कोई वैल्यू नहीं, हटाओ, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा HCF कितना आ गया 4। तो HCF find out करना ना ईजी होता है। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन है ना कि आपको 2 नंबर दे दे और LCM HCF दोनों पूछ रहा हो, ठीक है, तो आप थोड़ा सा एक LCM नहीं निकालना, HCF पहले निकालना और बाय the formula आप निकाल लेना फिर इससे, ठीक है। तो LCM का फॉर्मूला क्या हो जाएगा यहाँ से, LCM equal to क्या हो जाएगा, A into B divide by HCF, इसको डिवाइड HCF कर, तो यहाँ से ए बी हमारा क्या है 96 into 404 divide by A into HCF, तो HCF कितना हो गया 4। अब ये 4 से ये कितने बार में जाएगा, 4 से ये जाएगा क्या, 4 1 2 और 1, हाँ जाएगा, ये 2 बार में गया, 1 बचा और 16 24 बार में, 24 चौक 96, फिर 24 को इसमें मल्टीपल कर दो, तो मल्टीपल करो देखो कितना हो जाएगा। जब हम 400 को मल्टीपल करते हैं, थोड़ा सा कैलकुलेशन क्या है ना, थोड़ा कैलकुलेशन अपने आप से स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करना डेली। तो 24 को मैं पहले 400 में मल्टीपल करता हूँ, तो 14 चौक 96, 9600 तो आना ही आना है, और 14 चौक 96 मतलब 96 96 96 आएगा ये, ठीक है, 96 96, ठीक है। सो ये था हमारा आज का सेशन। हमने इसमें आज Fundamental theorem पढ़ा, प्राइम फैक्टराइजेशन के थ्रू HCF LCM निकालना सीखा। अब नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे Revisiting irrational number, ठीक है। इरेशनल नंबर पे हम ज़्यादा डिस्कस 9th में पढ़े भी होंगे, ठीक है, उस पर हम ज़्यादा टाइम देंगे नहीं। रेशनल नंबर इरेशनल नंबर हमने पहले फर्स्ट क्लास में भी हमने डिस्कस किया है, ठीक है। तो उसको हम एक बार बस ओवरव्यू करेंगे और उसके बाद हम सिर्फ क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम इस चैप्टर को एंड करेंगे, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, देखेंगे आगे क्या स्टार्ट करते हैं, ज्योमेट्री स्टार्ट करूंगा या mensuration. Okay, so this is the end of the video. Thank you for watching Dynamic Education. This is Rohit signing off.